फवईनगर से 10 किलोमीटर दूर ग्राम हडा के पास प्राचीन सिध बागराजु का मंदिर है इस मंदिर में भगपान हनुमान की प्रतिमाफ राचमान है मनता है कि कुछ चाल पहले तक यहां बाग आते थे लेकिन कभी भी पह मंदिर परिसर की नस्दीक नहीं आये तब ही से इस स्थान का नाम बागराज पढ़ गया आपको बता दे कि बागराज मंदिर में हनुमान की के प्रतिमाफ राचमान है उसको कई बार निकालने की कोशिश की गए पर उनका अंत नहीं मिला कहा जाता है कि जो भी पांच मंगरबार या शनिवार इस स्थान पर आते हैं उनकी सारी मनुकामनाएं पूरी होती है ये स्थल आसपास के लोगों में आस्था का केंबर है शनिवार कुनगर के धर्म प्रेमी युवा और समा से वी युवाउदार श्री राम संकी दनो नारा प्रसाद वित्रण किया गया मंगलवार और शनिवार को जारू की संख्या में लोग यहां अपनी मनुकामनाएं लिकराते हैं और दर्शन करते हैं पावई से अनुप कुमार शुकला की रिपोर्ट आज ब्रमाड़त है कि अगर बाग इसकी सीमा के अंदर नहीं आ सकता है आज वी आज हमारे पवी लाकें बहुत सारे भागें यह आज भी कोई जिसको ही बिसेश्ता देखना हो यहां के देख लेसे यहां नहीं आता है यह शिद्ध स्थान है जिस काल की मूर्ती अपने हनुमान भाटे की है उसी काल की मूर्ती यह कहलाई लगवग चोल सासन के आसपास यह शास सो आठ सो बर्स परानी है यह बागराज हनुमान बब्बा का इस्थान है यहां बहुत दूर-दूर से लोग आते जाते हैं और यह प्राचीन इस्थाल है और सिद्ध स्थाल है यहां लोगों की मनोकामना पूर्ण होती है कहीं से बहुत दूर-दूर से लोग आते जाते हैं और यहां भंडारा प्रसाद भी चलता रहता है लोगों की जब मनोकामना पूर्ण होती है तो यहां भंडारा करवाते हैं और इतरों से लोग बाग आते हैं